हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. उम्मीद है जी सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और अभी मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ दोपहर से। मैं दोपहर का भी खाना खाने लगी हूँ, सैलड बनाने लगी हूँ। अच्छा जी, आप लोगों के साथ एक न्यूज़ शेयर करनी है। मेरे हस्बैंड ने बनाया है यूट्यूब चैनल, तो आप लोगों ने जाके मेरे हस्बैंड का चैनल ज़रूर देखना है, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना है, वीडियोस को लाइक करना है। अभी उनकी स्टार्टिंग है, डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूँगी, आगे मैं उनका चैनल भी आप लोगों को दिखा रही हूँ। और अभी मेरा एक सूट, ये रिक्शे वाला गुजर जाए, मेरा सूट भी स्टिच होके आया है, मैं वो भी आपको दिखाती हूँ। आप लोग मुझे देख देख के तंग आ गए होंगे तीन चार जोड़ों में जो मैं आजकल पहन ही पहन रही हूँ। यार आपको पता है लास्ट डेज़ में जो है वो तीन चार जोड़े फिट आ रहे होते तो बंदा रिपीट कर करके पहनता रहता है। शुक्र करेंगे मैं अभी तक जो है वो व्लॉग्स वगैरह जो है वो कर रही हूँ, वरना काफ़ी टफ हो जाता है। तो मैं आपको ड्रेस दिखाती हूँ, फिर सैलड बनाते हैं और फिर खाना खाते हैं, ठीक है।
अच्छा जी, ये मेरे हस्बैंड का चैनल है लाइफ विद वसी के नाम से। ये इनका फर्स्ट व्लॉग है, तो जाके देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूंगी, तो चैनल जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक हो गया जी, और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे हस्बैंड को जो है वो सपोर्ट करिएगा। ठीक हो गया जी, और मज़े मज़े के व्लॉग्स इनके चैनल पे आपको देखने को मिलेंगे। ये चैनल का नाम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइडेड होगा। अच्छा जी, तो ये एक ड्रेस था जो मेरा ना अभी स्टिच होके आया है। ये मुझे एक पेज ने भेजा था तो मैंने स्टिच करवा लिया। बहुत ही प्यारा है, कलर भी इसका बहुत अच्छा लग रहा है। तो आई होप सो कि अभी मुझे फ़िट जो है वो आ जाए। बाकी देखते हैं। सिंपल सा मैंने सिलवाया है क्योंकि समर्स में जो है ना वो इसी तरीके से अच्छे लगते हैं। बस ये ग्रीन कलर की ना कंट्रास्ट में मैंने लेस लगवा ली थी, ठीक है, इस तरीके से। और ट्राउज़र जो है वो बिल्कुल सिंपल है, उस पर मैंने कुछ भी नहीं करवाया हुआ। ठीक हो गया जी। तो ये सिंपल सा ड्रेस मेरा आया था, मैंने सोचा दिखा दूँ आप लोगों को।
अच्छा, ये ड्रेस हफ्सा कलेक्शन की तरफ से आए थे मुझे दो, मैंने सोचा ये भी सिलवा लेती हूँ और अच्छा लग रहा था वो भी सिला हुआ, तो मैंने कहा कि चलो ये भी मैं सिलवा लेती हूँ और काम आ जाएंगे। इनके दुपट्टे निकाल लेती हूँ, बाकी लेसेस वगैरह जो है ना वो मम्मा लेके और स्टिच करने के लिए दे देंगी फिर। अच्छा जी, तो फिर मैं आ गई थी किचन में। किचन में मैं यहाँ पे कर रही थी सैलेड कट, क्योंकि अब्बू को देना था दोपहर का खाना, तो बस खाने के लिए मैं अब्बू के लिए भी सैलेड कट कर रही थी, अपने लिए भी और अम्मी के लिए भी, मतलब ओवरऑल लंच के लिए मैं सैलेड कट कर रही थी। मैं क्या कह रही हूँ, अम्मी के लिए, अब्बू के लिए, अपने लिए। तो आज मैं लंच में ले रही हूँ सैलेड है साथ में, और मेरे साथ सब्ज़ी बनी हुई थी, आलू वो बने हुए थे टींडे गोश्त, और उसके साथ था मैं ने ले लिया था योगर्ट, और उसके साथ मैं ले रही हूँ रोटी। अच्छा, जिस दिन मैं रात में ओ सॉरी सुबह में नाश्ता करती हूँ ना हैवी, तो उस दिन फिर मैं दोपहर में जो है वो लंच नहीं करती, कोई फ्रूट या सैलड वगैरह ले लेती हूँ। लेकिन अगर लंच मैंने बहुत लाइट किया होता है ना, तो फिर मैं दोपहर में जी खाना खा लेती हूँ। बहुत ज़्यादा मुझे लास्ट टाइमेस्टर में भूख तो नहीं लग रही, लेकिन लगती है, लेकिन पहले से थोड़ी ज़्यादा है। कुछ लोग कहते हैं ना हमें बहुत ही भूख लग रही है, तो एस एच वाला मेरा कोई सीन नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही है। कुछ लोग कहते हैं कि हमें बहुत बहुत भूख लगती है, रातों को उठ उठ के भी भूख लगती है। मुझे ऐसी कोई भूख नहीं लगती, रात में आँख खुल भी जाए तो इतनी ज़्यादा मुझे भूख जो है वो नहीं लगती। अच्छा, यहाँ पे एक पेज ने मुझे अपना मिस्ट्री बॉक्स भेजा था, ब्यूटी बॉक्स की तरफ से था। इंस्टा पे आप लोग मुझे फॉलो करते हैं तो देख लीजिएगा। इनके जी मिस्ट्री बॉक्स में से कुछ चीज़ें निकली थी जो आपके सामने हैं। नेल पॉलिशेज़ हैं, स्क्रंची है, आई शेडो पैलेट है, ये एक हेयर पिन है, देन ये नोज़ वाली स्ट्रिप है। नोज़ वाली स्ट्रिप खैर बहुत अच्छी है, मैंने पहले भी यूज़ की हुई है। इनका पेज आप लोग उधर इंस्टाग्राम पे देख लीजिएगा। अच्छा, फिर मेरा भाई आया था तो वो लेके आया था समोसे और उसके साथ लेके आया था पकोड़े। समोसे मुझे आजकल बड़े ही मज़ेदार लग रहे हैं, पकोड़े नहीं पकौड़ियाँ हैं छोटी छोटी, और चटनी थी साथ, तो बड़े ही मज़े के थे, गरम गरम थे। और आज मेरी अम्मा लोगों की anniversary भी है, रात में मुझे उधर भी जाना है, तो बस फिर मैंने समोसे वगैरह खाए, फिर मैं सो गई थी और मैं उठी थी तो फिर ये मेरे दराज जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा मैसी हुए हुए। अच्छा, मुझे ये है कि हॉस्पिटल जाने से पहले मैं अपनी हर चीज़ को ऐसे सेट करके जाऊँ कि बाद में मुझे जब भी अगर ज़रूरत पड़े मैं किसी को बोलूँ तो सामने वाला मुझे फ़ौरन सामान जो है वो सामने रखा हो और ढूंढ के दे दे। अच्छा, ये दराज जो है ना वो काफ़ी दिन से बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था, तो मैंने कहा कि चलो मैं जो है ना वो लगे हाथ इसको तो क्लीन करूँ और जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें जो मेरी यूज़ की नहीं है वो भी मैंने इसमें रखी हुई थी, उनको भी मैं उठा उनको उठा के मैंने कहा डिस्कार्ड कर दूँ, जो नहीं है यूज़ की वो भी सामान जो है ना वो फिर बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो बस यहाँ पे मैंने ड्रॉज जो है वो सेट कर लिया है, जल्दी जल्दी में किया है लेकिन थोड़ा सा टाइम लगा था। आप देखें अब मुझे जो भी चीज़ चाहिए होगी वो सामने रखी हुई है, ईज़िली मैं निकाल के ख़ुद भी यूज़ कर सकती हूँ और अगर मैं किसी को बोलूँगी बाद में तो सामने वाला भी हेल्प करके ईज़िली मुझे जो है वो दे देगा। ये ऊपर वाले दोनों ड्रॉज़ मेरे ही हैं जो मैंने बहुत अच्छे से सेट कर लिए हैं। वसीम के ड्रॉज़ भी मैंने कुछ दिन पहले ही सेट कर लिए थे, ज्वेलरी वाले हैं ये भी अल्हम्दुलिल्लाह सेट हैं। और उसके अलावा फिर मैंने सोचा कि थोड़ा सा ये ड्रेसिंग टेबल भी साफ़ कर लूँ, क्योंकि अभी यहाँ डस्टिंग वगैरह कर रही थी, वो सामान वगैरह निकाल रही थी तो इसके ऊपर चीज़ें रखी तो थोड़ा सा गंदा हो गया ये भी। अच्छा, ये फ़र्नीचर के ऊपर जो शीशे वाला टॉप टॉप वाला होता है ना, इतना ज़्यादा ये गंदा होता है, इतनी ज़्यादा डस्ट आती है। अच्छा, रूम सारा दिन बंद रहता है फिर भी समझ नहीं आती कि डस्ट जो है ना वो कहाँ से आ जाती है। देखें परफ्यूम्स के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा डस्ट लगी हुई है। बहुत से लोग कह रहे थे परफ्यूम कलेक्शन शेयर करें, तो इंशाअल्लाह ताला मैं जल्दी ही शेयर करूँगी। मेकअप के ऊपर भी हल्की फुल्की डस्ट जो है वो आई जाती है, हालांकि मैं रोज़ थोड़ा बहुत क्लीनिंग कर रही होती हूँ। अच्छा, फिर जाना था अम्मा की तरफ, कोई इतना ख़ास तो इवेंट था नहीं, बस हल्का फुल्का हमने मैंने सोचा था हम जाएंगे। मैंने अम्मा को कहा था आएंगे, अम्मा लोगों की आज anniversary भी थी और बस मैंने कहा कि चलो चलते हैं। मैंने कहा था रात का खाना यहीं खा लेना, फिर मैंने कहा था कि पुलाव बना लीजिएगा, बहुत दिल चाह रहा है पुलाव खाने का मम्मा के हाथ का। तो बस वही साथ मैंने थोड़ा सा ब्लशन लगाया, कंसीलर इसलिए लगाया क्योंकि डार्क सर्कल्स हो रहे थे और पिक्चर में जो है वो नज़र भी आते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा डार्क सर्कल वो कंसीलर लगाया, then mascara और थोड़ा सा मैंने लगा लिया जी मिस रोज़ वाला ब्लश जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में दिखाया था। बहुत ही अच्छा सा कलर है इसका। अच्छा, मैंने कोई गिफ्ट नहीं लिया था क्योंकि मैं बाहर गई नहीं, मेरा था कि मैं जाऊंगी तो जो है वो गिफ्ट जो है वो ले लूँगी। तो फिर मैंने सोचा मैं दे दूँगी एनवलप और माँ पा अपनी पसंद से कुछ भी ले लेंगे। एक तो आपके पेरेंट्स को कुछ देना ना बड़ा ही टफ़ टास्क होता है। मेरे पास कोई एनवलप भी नहीं था, ये ईद मुबारक वाले एनवलप्स जो है ना मेरे पास रखे हुए थे, काफ़ी टाइम से मेरे पास हैं और ये काफ़ी ज़्यादा ही ले लिए थे जब ईदी वगैरह दी थी। तो बस मैंने सोचा इसी में जो है वो रख के दे दूँगी। एक तो आपके पेरेंट्स आपसे कुछ लेते नहीं है, सबसे बड़ी जो है ना ये बात की होती है, पता नहीं कैसे कर कुर के मैंने जी एनवलप दिया था कि आप लोग कुछ ले लीजिएगा, ऐसे मुझे अच्छा नहीं लगेगा। अभी आप देखेंगे सवा नौ हो रहे हैं और मैं वसीम का ही वेट कर रही थी। वसीम ऑलमोस्ट आए थे साढ़े नौ बजे और बैंक की रूटीन इतनी ज़्यादा उनकी टफ़ है ना, और आजकल स्टाफ बहुत ज़्यादा लिमिटेड है, तो काम का सारा बर्डन, बैंक को देखना, हर चीज़ काफ़ी टफ़ हो जाता है। फिर हम लोग डायरेक्ट आ गए थे अम्मा के घर पे और यहाँ पे अम्मा ने बनाया था मज़ेदार सा पुलाव। आप लोग कहते हैं मामा के घर, तो मैं मामा के घर आती जाती रहती हूँ, लेकिन मोस्टली उस वक्त मैं व्लॉग नहीं कर रही होती हूँ। और यहाँ पे अम्मा के हाथ का पुलाव जो है वो बहुत ही मज़े का बना था। और ये हमारा जी किचन है जो आप लोगों ने पहले मेरे व्लॉग्स में बहुत बहुत देखा होगा, जहाँ से मैंने व्लॉगिंग शुरू की थी। फिर उसके साथ सैलड भी मैंने जो है वो मम्मा ने कट करके रखा हुआ था। बस फिर वसीम आए हैं, फिर ही हम लोग जो है वो आए हैं। और आते ही वसीम को भी भूख लग रही थी और मुझे भी भूख लग रही थी। बस मैं वेट कर रही थी कि वसीम आए तो फिर ही हम लोग जो है ना वो खाना खाते हैं। मम्मा लोगों ने खा लिया था क्योंकि ऑलमोस्ट दस ही बजने वाले थे। तो बस फिर वसीम आए, फिर मैंने, भाई ने और वसीम ने खाना जो है वो शुरू किया था। और बहुत ही मज़ेदार मज़े मज़े का जी हम लोगों ने अपना जी डिनर एंजॉय किया। अच्छा, वसीम के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप लोगों ने ज़रूर जाके, हस्बैंड का चैनल है मेरा, उनको सपोर्ट करना है, वीडियोस को लाइक करना है। अच्छा, अभी उनकी स्टार्टिंग है तो आप लोग जो है वो गाइड भी उन्हें करिएगा कि किस तरीके का वो कंटेंट लाएं और क्या क्या नहीं। और फिर हम लोगों ने खाना खाया और यहाँ पे चल रहा था ज़ल्मी और कराची का मैच, तो बस फिर हम लोग वो देखने लग गए। उसके बाद यहाँ देखते देखते ही लाइट चली गई थी। अच्छा, बाबा ये केक लेके आए थे anniversary के लिए। मैंने सोचा था मैं केक लेके जाऊंगी, लेकिन वसीम इतना लेट आए कि फिर हम लोग डायरेक्ट चले गए उधर। और पा वैसे ही जो है वो मम्मा को सरप्राइज़ करने के लिए केक ले आए कि चलो आ रहे हैं तो मैं anniversary भी सेलिब्रेट कर।
अच्छा ये यहाँ पे मेरी तो कोई इतनी ही बुरी पिक्चर्स ली हैं और इतनी ही बुरी वीडियोस कैप्चर की हैं। छोटे कज़न ने की थी, आए हुए थे वो, माशाल्लाह से इतनी हसीन पिक्चर वीडियोस मेरी कैप्चर की कि मैं बता नहीं सकती। लेकिन चलें खैर है जी। फिर हम लोग थोड़ी देर बैठे, हम लोगों ने केक वेक खाया, मिठाई वगैरह खाई, कोल्ड ड्रिंक पी और फिर हम लोग आ गए थे जी घर। और घर आके बस मैं मेकअप वगैरह रिमूव करी हूँ, मैं लगी हूँ अभी सोने। वसीम जी सोने की तैयारी में है फुल और आलमोस्ट आधी नींदों में थे। और इसी के साथ मैं इस व्लॉग को यहीं पे एंड करी हूँ। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत से ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।